Hello guys, आज के लेक्चर में हम इंटीग्रेशन से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो गाइस शुरू करते हैं। Integration of dx upon sin x plus sin 2x। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, sin 2x का फॉर्मूला लगाएंगे। I is equal to integration of dx upon sin x plus sin 2x का फॉर्मूला 2 sin x cos x। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, नीचे से sin x को कॉमन लेंगे, तो I is equal to integration of dx upon sin x को हमने कॉमन लिया, तो यहां क्या बच गया 1, और आगे बचेगा आपका 2 cos x। ठीक है, अब इसके देखो नेक्स्ट स्टेप, इसको हम sin x से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, मैंने क्या किया, sin x से ऊपर नीचे इसको मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारे पास I is equal to क्या आएगा, integration of sin x dx upon sin x into sin x sin square x और इंटू में 1 प्लस 2 cos x। ठीक है, अब देखो मैं sin square x को क्या लिख सकता हूं, 1 minus cos square x। So I is equal to integration of sin x dx upon sin square x को हम लिखेंगे 1 माइनस cos square x और इंटू में 1 प्लस 2 cos x। Clear? अब आपको क्या करना है, cos x को t लेना है। Let cos x is equal to t, और इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो minus sin x dx is equal to dt। अब इस माइनस को इस साइड लेके आते हैं तो माइनस का हो गया, तो sin x dx को मैं लिख सकता हूं minus dt। So I is equal to हमारे पास क्या आएगा, minus dt upon 1 minus t square, ठीक है, और इनटू में 1 प्लस 2t। ठीक है, अब देखो ये जो आपका 1 है ना, तो इसको मैं 1 का स्क्वायर लिख सकता हूं, तो ये क्या बन जाएगा, a square minus b square, जिसको हम a minus b a plus b लिख सकते हैं। So I is equal to integration of minus dt upon 1 minus t into 1 plus t into 1 plus 2t। Clear? अब हम इसको पार्शियल फ्रैक्शन में ब्रेक करते हैं। So resolving into partial fractions. ठीक है, सो आई इसको हम क्या लिखेंगे, -1 upon 1 minus t into 1 plus t into 1 plus 2t is equal to, अब इसको पार्शियल फ्रैक्शन में कैसे लिखेंगे, a upon 1 minus t plus b upon 1 plus t plus c upon 1 plus 2t। ठीक है, अब हम इसका एलसीएम लेते हैं, इसको एज it is copy कर देंगे, -1 upon 1 minus t into 1 plus t 1 plus 2t is equal to, इसका एलसीएम क्या आएगा, 1 minus t into 1 plus t into 1 plus 2t। इसका डिवाइड करेंगे, ये कैंसिल, ये a के मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, a into 1 plus t into 1 plus 2t, फिर प्लस b, इसका डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल, ये दोनों इसके मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, 1 minus t into 1 plus 2t, फिर प्लस c, अब ये दोनों इसके मल्टीप्लाई में आएंगे, 1 माइनस t और 1 प्लस t। अब इस एलसीएम से आपका ये कैंसिल, हमारे पास क्या आ गया, -1 is equal to, इसको कॉपी कर दो, a into 1 plus t 1 plus 2t, फिर b into 1 minus t 1 plus 2t, फिर c into 1 minus t और 1 प्लस t। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, a b c की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। उसके लिए हम यहां से t is equal to 1 put करेंगे। जब t की वैल्यू 1 पुट करेंगे ना, तो आपके पास b 0 हो गया और c 0 हो गया। ठीक है, तो हमारे पास a की वैल्यू आ जाएगी -1 is equal to 1, sorry a 1 plus 1 और यहां से आ जाएगा 1 प्लस 2। तो हमारे पास a की वैल्यू कितनी आ गई, a की वैल्यू आ गई हमारे पास -1/6। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, t की वैल्यू है ना, t is equal to -1 put करते हैं। -1 पुट करेंगे तो a 0 हो गया और आपका c 0 हो गया। ठीक है, b की वैल्यू आ जाएगी। तो देखो b की वैल्यू कितनी आएगी, यहां से तो -1, -1 put करेंगे तो ये हो जाएगा b into 2 और 1 माइनस 2, तो b की वैल्यू आ गई यहां से प्लस का हाफ। ठीक है, अब हम c की वैल्यू निकालेंगे। तो c की वैल्यू निकालने के लिए हम t is equal to upon half रख देंगे माइनस का। ठीक है, माइनस का हाफ रखेंगे तो a 0 हो गया, b 0 हो गया, तो हमारे पास c की वैल्यू आ जाएगी। इस साइड से माइनस का 1 is equal to इस साइड से कितना हो गया c 1 minus का हाफ, तो ये हो जाएगा 3/2 और ये आपका क्या बनेगा 1 माइनस हाफ तो 1/2। ठीक है, तो -1 is equal to हो गया ये c into 3/4, ये इस साइड आएगा तो c की वैल्यू आ जाएगी माइनस की 4/3। ये हमारे पास a, b और c की वैल्यू आ गई। ये वैल्यू आप इसको इक्वेशन नंबर 1 डाल दो, इसमें पुट करेंगे और दोनों साइड का इंटीग्रेशन करेंगे। इसको आप नोट करें, मैं इसको रफ कर रहा हूं। देखो यहां से हम क्या करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट का दोनों साइड का इंटीग्रेशन करेंगे और abc की वैल्यू रखेंगे। A है, a की वैल्यू क्या है -1/6, तो इसके इक्वल में आएगा -1/6 integration of dt upon 1 minus t। फिर देखो प्लस b की वैल्यू क्या है 1/2, तो 1/2 integration of dt upon 1 plus t। फिर c की वैल्यू रखेंगे -4/3 integration of dt upon 1 plus 2t। अब हम इसको Integrate करते हैं, इसको मैं रफ कर देता हूं। तो देखो इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, यहां से आएगा माइनस का 1/6, इसका इंटीग्रेशन होगा log of 1 minus t और अपॉन में इसका डेरिवेटिव करेंगे तो माइनस का 1 आ जाएगा। फिर प्लस 1/2 इसका integration log of 1 plus t, okay. फिर माइनस 4/3 इसका integration log of 1 plus 2t और अपॉन में 1 प्लस 2t का डेरिवेटिव 2। देखो 1 प्लस t का डेरिवेटिव नीचे 1 है, लिखना चाहो तो लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, और प्लस में c। अब इस माइनस से ये माइनस कैंसिल, आपके पास आ गया 1/6 log of 1 minus t और प्लस में 1/2 log of 1 plus t। 2 से ये कट गया 2 time, minus 2/3 log of 1 plus 2t plus। अब आपको क्या करना है, यहां से t की वैल्यू रखनी है और आंसर आ जाएगा। T के आपके पास cos x, तो फाइनली जो हमारे पास आंसर आएगा 1/6 log of 1 minus cos x प्लस का 1/2 log of 1 plus cos x minus 2/3 log of 1 plus 2 time cos x plus c। ये इसका आंसर आ गया। ठीक है गाइस, तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट, और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा क्वेश्चन है, तो स्टूडेंट इसको आप अच्छे से सोल्व करें। डियर स्टूडेंट, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.